गुड आफ्टरनून स्टूडेंट्स तो आज हम स्टार्ट करेंगे चैप्टर है Julius caesar ठीक है हम्म, तो Julius caesar कौन है उसके बारे में थोड़ा हम यहाँ लेसन में देखेंगे। 2000 years ago there lived in Rome a great soldier and leader Julius Caesar. 2000 years ago means two thousand means दो हज़ार साल पहले। There live in Rome Rome एक जगह का नाम है, वहाँ पे कौन रहता था? एक ग्रेट सोल्जर रहता था एंड लीडर उसका नाम था Julius caesar ठीक है, ये है Caesar. Famous all over Europe as a conqueror वो पूरे यूरोप में इतना फ़ेमस था कि वो हर जगह को वो अपने अपने इला, अपना उसमें ले लेते थे। बहुत ही वो एक ऑनेस्ट पर्सन था, बहुत ही अच्छा अच्छा एक सोल्जर था, ठीक है। ग्रेट सोल्जर था famous all over Europe as a conqueror and admired by his people as a national hero और उसके जो रोम के जो पीपल हैं, वो Julius caesar को क्या कहते थे? नेशनल हीरो कहते थे, ठीक है? National hero living in Rome at that time was a man name Brutus उसी टाइम उस रोम में और एक बंदा भी रहता था, उसका नाम था ब्रूटस उसका नाम था ब्रूटस अब ब्रेव मैन ब्रूटस भी बहुत ही ब्रेव होशियार एक ऐसा बंदा था। Who had high and noble morals and was Caesar dearest friend वो बहुत ही हाई एंड नोबल मोरल्स था उसके, वो बहुत ही अच्छे और समझदार वाले इंसान, समझदार वाला वाला इंसान था। और एंड वाज सीजर वो Julius caesar का क्या था? एक सबसे करीबी दोस्त था डियरेस्ट फ्रेंड था। Brutus watched his growing ambitions with great anxiety and was troubled with his self-importance. Brutus, uh, Brutus watched his growing ambitious ambition with great anxiety. वो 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 देखते थे कि जो हमारे जो जो Julius caesar है वो बहुत ही एम्बिशन है। वो सभी के लिए सोचने वाला एक सोल्जर था। तो इन सब चीज़ों को देख के ग्रेट एनजाइटी भी होता था ब्रूटस को। थोड़ा सा एनजाइटी लगना, थोड़ा घबराहट जैसा होना and was trouble with his self importance और यहाँ पे वो अपने सेल्फ इम्पोर्टेंस को लेके ट्रबल में आ जाते हैं। अब इस लेसन में क्या है? Brutus and his Brutus and his brother in law Brutus और उसके सिस्टर का हस्बैंड सिस्टर के हस्बैंड को कहते हैं ब्रदर इन लॉ ब्रूटस और उसके सिस्टर के जो हस्बैंड है, जिसका नाम है Cassius suspected that Caesar might be offered the crown at a national game at there would be thousands of people there. अब वो क्या सोचते हैं, जो केशियस है ना, वो सोचते हैं कि इस बार भी Julius caesar को ताज मिलेगा।
बहुत सालों से Julius caesar को ताज मिल रहा था कि आप हमारे रोम का, रोम के किंग बन जाइए बोल के पीपल जो लोग थे वहाँ के वो हमेशा सीज़र को बोलते थे कि आप हमारे राजा बन जाइए। ज़्यादा खुला क्रोन बुक ताज बोलन सुमजी बहुत बार उसको देने की कोशिश किया, लेकिन सीज़र ने कभी भी ताज लेने नहीं लेना चाहा, क्योंकि वो एक अच्छा ईमानदार इंसान था, वो कभी लालच में नहीं आता था Julius caesar. लेकिन यहाँ पे जो केशियस है, अब वो क्या होने लगा, उसको suspected that Caesar might be offered. अब वो वो अब वो सोच रहा था कि अब सीज़र को तो फिर दोबारा से लोग उसको क्राउन क्राउन जो है ऑफर करेंगे एट द नेशनल गेम में, and there would be thousands of people वहाँ पे आएंगे, लोग उसको ताज देंगे। इस वजह से केशियस थोड़ा किस में था, टेंशन में था। अब केशियस को सीज़र अच्छा नहीं लगता था, ठीक है। केशियस कौन था? ब्रूटस का brother in law. Cassius was a member of the Roman party. Cassius भी रोमन पार्टी के मेंबर थे, ठीक है, रोमन पार्टी के मेंबर थे, which did not wish Caesar to be made king. और उसको बिल्कुल पसंद नहीं था कि सीज़र जो है वो किंग बने। And he had been sent by his companions to persuade Brutus to join them and become their leader. इसलिए उसने क्या किया, अम, फिर उसने क्या किया, and he had been sent by his companions to persuade Brutus to join them and become become their leader. So Cassius started to poison Brutus mind against Caesar. तो यहाँ पे क्या किया केशियस ने ब्रूटस के माइंड में सीज़र के खिलाफ चुगली करने चुगली किया। केशियस ने सीज़र के खिलाफ ब्रूटस ब्रूटस को बहुत सारी बातें ऐसे ही बताई कि उन दोनों के बीच में झगड़ा हो जाए। किसके बीच में? ब्रूटस और सीज़र के बीच में, क्योंकि वो दोनों बेस्ट फ्रेंड हैं। क्योंकि आप जो केशियस है ना उसको अच्छा नहीं लग रहा था कि फिर दोबारा से सीज़र को ही राजा मिले, सीज़र को राजा ना मिले, ये सोच रहा था वो। लेकिन सीज़र ने कभी भी, सीज़र को दो तीन, Julius caesar को दो तीन बार ताज ऑफर किया था, लेकिन उसने कभी भी एक्सेप्ट नहीं किया। लेकिन यहाँ पे क्या था, केशियस को डर था कि इस बार भी लोग सीज़र को ताज ऑफर करेंगे और सीज़र उस ताज को ले लेंगे, इस इस चीज़ का उसको डर था। Why should be why should he think himself so great? अब यहाँ पे केशियस ने ब्रूटस के कान में पॉइजन भरना स्टार्ट किया, मीन्स चुगली चोचेस। अब उसने कहा why should he think himself so great, वो अपने आप को इतना ग्रेट क्यों समझता है? उसने सोचा वो अपने आप को इतना ग्रेट क्यों समझते हैं, इतना ग्रेट तो समझना नहीं चाहिए, वो अपने आप को बहुत ग्रेट समझते हैं। ऐसा किसने सोचा? ऐसा मतलब केशियस ने इसको कहा, ब्रूटस के ब्रूटस को कहा। I was born as free as Caesar, so were you.
We both have fed as well. उसने कहा, केशियस ने कहा, तो ओए ब्रूटस, तुम भी तो हम हम सब एक जैसे पले बड़े हैं। ང ཏང ཚང མ གཅིག གཅིག ཙོགས ལ སྐྱེས ཏེ གཅིག གཅིག ཙོགས ལ ང ཏང ཚང མ ཁ ཞི ཟིན སྐྱིད པོ ཅན འདུག སྟེ ནོ ཧ ལ། I was born as free as Caesar. So were you. ཁྱེད རང དེ ནི ཅི ར ཇ ཅོ ནང འགྲིག སྟེ ནོག པ། We both have fed as well and we can both endure the winter cold as well as he. जैसे सीजर अंग चोक टांग में ना लड़ाई चोस्तो ना तंग नंग चोस्तो नोक पा जिसके खुन रोमन पार्टी मेंबर इनके। But this man is now become a god. लेकिन सबके नज़र में सीजर क्या बन गया है? गॉड बन गया है। जिते केशियस से ब्रूटस लजिश के। I have often thought that about these things, Brutus answered. Brutus ने कहा हाँ मैं भी यही चीज़ें सोच रहा था। Casca, another member of Cassius party. कास्का भी कौन है? कैशियस पार्टी का दूसरा मेंबर है। Had been at the game, वो भी उस गेम में थे। He told them that Mark Antony, वहाँ पे एक और एक इंसान था, उसका नाम था मार्क एंटनी। एंटनी वो कौन था? Another famous famous soldier and friend of Caesar. वो भी फेमस एक सोल्जर था और वो सीजर का दोस्त था। कौन? Mark Antony. He offered the crown three times of to Caesar. जो मार्क एंटनी है उसने तीन बार सीजर को ताज ऑफर किया, हालांकि राजा चोचे सिफिया। Every time Caesar had refused it, लेकिन हर टाइम सीजर ने उसको उस चीज़ को मना किया। सीजर ने कभी भी ताज को एक्सेप्ट नहीं किया। But but each time he had been slower in the refusal. हमेशा उसने आ, आ, मना किया। किसने? सीजर ने मना किया, ताज को एक्सेप्ट नहीं किया। Casca was certain that if Caesar was offered the crown again he would accept. अब कास्का ने कहा तीन बार तो सीजर ने एक्सेप्ट नहीं किया ताज, अब इस बार फिर ताज ताज सीजर को ऑफर करेंगे तो मुझे लग रहा है इस बार सीजर उसको क्या करेंगे, एक्सेप्ट कर लेंगे। जुग जुते कास्के जिस क्या खाला तखुन समझ पे क्या सी जुग नांग चिलो केशियस कास्का ब्रूटस का दुख, लेकिन ब्रूटस का तो ऐसा इंटेंशन नहीं था क्योंकि ब्रूटस सीजर का बेस्ट फ्रेंड था, लेकिन कास्का और केशियस ने ब्रूटस के कान भर दिए। ब्रूटस और सीजर के बीच में झगड़ा करवाने का पूरा फुल कोशिश उसने किया हुआ है। ओके, तो यहाँ पे अभी हम और कंटिन्यू कर।